तो hello guys, welcome back again to my YouTube channel one for all in Hindi. दोस्तों आज की वीडियो में हम कंपेयर करेंगे दो इलाइट कैरेक्टर्स को। आप यहां पर देख सकते हो जैसा कि elite Hayato versus elite Kelly. तो यहां पर इनको दोनों को आपस में हम लोग कंपेयर करेंगे और आपको दिखाएंगे कि कौन सी कैरेक्टर की कौन सी स्किल है और कौन से कैरेक्टर बेस्ट है। दोनों इलाइट कैरेक्टर्स यहाँ पे हमें दिए हुए हैं। अभी तक गेम में टोटल दो इलाइट कैरेक्टर्स आए हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं कि elite hayato की जो स्किल है उसका नाम क्या है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो आर्ट ऑफ ब्लेड्स जो elite hayato की स्किल है। और अगर इसी जगह पर हम elite kelly की बात करें तो इसकी स्किल का नाम है डेडली वेलोसिटी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो elite kelly की जो स्किल है वो उसका नाम है डेडली वेलोसिटी। तो आप यहाँ पर देख लो। और उसके अगर आगे की बात करें तो हम इसकी स्किल जो है elite hayato की ये है एक्टिव स्किल। और यहाँ पर एक्टिव स्किल के बारे में हम सारी डिटेल आपको देते हैं कि एक्टिव स्किल आखिर है क्या। तो यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हो कि जैसा आप यहाँ पर जैसे आलोक यूज करते हो तो नीचे यहाँ पर आपको एक ये निशान दिया जाता है जहाँ पर आप एक्टिव स्किल यूज कर सकते हो। जैसा कि इसको प्रेस करोगे आप तो ये स्किल वर्क करना स्टार्ट कर देगी जैसे इसमें कर रही है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि जैसे मैंने इस पर इसके ऊपर प्रेस किया तो आप यहाँ पर देख सकते हो आगे कुछ राउंड सा बन के आ गया है और ये स्किल वर्क करना स्टार्ट कर देती है। उसके बाद अगर हम बात करें पैसिव स्किल की तो जो elite kelly है हमारी, उसके पास पैसिव स्किल है। अब पैसिव स्किल क्या होती है, वो कैसे वर्क करती है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो ये पैसिव स्किल यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये ऐसे जब दौड़ती है तो यहाँ पर नीचे जो स्किल बन के आती है कैरेक्टर्स की वो होती है पैसिव स्किल। जैसा कि ये यहाँ पर रन कर रही है तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर ये स्किल वर्क करना स्टार्ट कर देती है। जब इसमें कुछ यहाँ पे कलर इसका चेंज हो जाता है और तब ये स्किल जो है वर्क करना स्टार्ट कर देती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये कलर कुछ ब्राइट सा हो जाएगा अभी, तो ये स्किल वर्क करना स्टार्ट कर देती है ऐसे आप यहाँ पर देख सकते हो। फिर अगर उसके आगे की हम बात करें तो ये जो elite hayato है इसकी स्किल क्या है, ये कैसे काम करता है वह मैं दिखाता हूँ। तो ये रिड्यूस करता है डैमेज जब कोई फ्रंट से मारेगा आपको तो तीन सेकंड के लिए, तो यहाँ पर और ये कूल डाउन होता है फिफ्टी सेकंड में। तो आप यहाँ पर देख सकते हो जैसे मैं सामने elite hayato मेरे खड़ा है, मैं उसको मार रहा हूँ, तो अगर उसको मैं मारूंगा तो ये देखो उसने स्किल का यूज किया और यहाँ पर डैमेज जो है सामने से ये कम पड़ा। अब उसकी स्किल ख़त्म हो गई है, मतलब कि अब वो यूज नहीं कर सकता स्किल, तो इसलिए अब मैं मारूंगा तो इसका डैमेज आप देख सकते हो यहाँ पर कि मैं मार के दिखाता हूँ कि इसका डैमेज क्या है। और आप यहाँ पर देख लो ये थोड़ा बंदा सामने वाला पावर इंक्रीज कर ले तो यहाँ पर आप देख सकते हो 45 का डैमेज हुआ, सीधा 33 से 45 का डैमेज हो गया है इसका। और इसके बगल में जो ये खड़ा है कैरेक्टर ये आदम है, यहाँ पे ये कैरेक्टर आदम है। मैं इसके ऊपर अगर फायर करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो 45 का डैमेज हमें मिल रहा है। तो यार ये दोनों में यही एक वो है। अब उसके अगर आगे की बात करें, अगर इसके बैक में मारेंगे, जैसे दोनों बंदे यहाँ पे बैक में हो गए हैं। अब ये जो elite hayato है ये अपनी स्किल का यूज करेगा और फिर मैं उसको मारूंगा। तो यहाँ पर आप elite hayato को देखो और ये यहाँ पे बगल में जो खड़ा है ये आदम है। तो elite hayato ने अपनी स्किल यूज की और मैंने इसको मारा, तो बैक से मारा हूँ तो ये 45 का ही डैमेज दे रहा है। वैसे मैं इसको मारता हूँ आदम को तो ये भी 45 का ही डैमेज देता है, मतलब बैक से उतना ही डैमेज पड़ेगा चाहे आप स्किल कितनी भी यूज कर लो। और जो फ्रंट से मारोगे तो डैमेज होगा वो कम हो जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पे सामने अगर मैं हेडशॉट मारता हूँ, आप यहाँ पर देखो मैं हेडशॉट मारता हूँ और ये Elite Hayato जो है ये अपनी स्किल का यूज करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ये स्किल का यूज कर रहा है, आप यहाँ पर देखो, और मैंने यहाँ पे हेडशॉट मारा तो 185 का पड़ा। अब इसी जगह अगर मैं दूसरा हेडशॉट इसके मारूंगा तो आप देखना कितना पड़ेगा। मैं फ्रंट से मार रहा हूँ तो आप यहाँ पर देखना ये हेडशॉट कितना पड़ सकता है। यहाँ पे आप देखो मैं इसको मारता हूँ हेडशॉट, तो आप यहाँ पर देखो मैंने इसको हेडशॉट मारा और ये 247 का हेडशॉट यहाँ पे पड़ा है इसको। तो मतलब दोनों में कितना बड़ा डिफरेंस आ गया, कितना बड़ा फ़र्क आ गया कि मतलब कि जब तक इसने यूज किया तब तक ये तो बच जाता, अगर ये Elite Hayato होता और अगर ये स्किल का यूज कर रहा होता मैं इसको मारता तो बच जाता। अब देखो जैसे दोबारा मारा तो ये डाउन हो गया, 247 का ये हेडशॉट यहाँ पे पड़ा। अब इसी जगह हम बैक में हेडशॉट मार के देखते हैं Elite Hayato का। तो आप यहाँ पर देख सकते हो बैक में हमने हेडशॉट मारा, 247 का हेडशॉट यहाँ पे पड़ा। इसको भी मारते हैं आदम को, तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों का 247 का हेडशॉट पड़ा। मतलब कि स्किल कितनी भी यूज कर लो हेडशॉट उतना ही पड़ेगा। उसके अगर आगे की बात करो आप यहाँ पर देख सकते हो डेडली वेलोसिटी ये स्किल है किसकी, ये स्किल है elite kelly की। अब यहाँ पे क्या है कि ये अगर सात सेकंड तक लगातार रन करेगी और उसके बाद अगर ये फर्स्ट शॉट मारेगी फाइव सेकंड के अंतराल में, फाइव सेकंड के बीच में, तो यहाँ पर जो इसका जो डैमेज होगा ये लेवल थ्री की है तो इसका डैमेज जो है 120% मतलब 120% बढ़ जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पे रन किया, यहाँ से रन करना स्टार्ट किया और मैं जाता हूँ सामने वाले एनिमी के पास और उसको मैं हेडशॉट मारूंगा, फिर आपको दिखाऊंगा कि ये कितने का मारती है हेडशॉट। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये इसकी स्किल है यहाँ पे नीचे जैसे हाईलाइट होने लगेगी। आप यहाँ पर देख सकते हो स्किल हाईलाइट हुई। अब मैंने इसको मारा तो ये 1402 का हेडशॉट यहाँ पे पड़ा है इसको। अगर उसके यहाँ पे हम आगे की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी स्किल का बिना यूज किए अगर हम मारेंगे, बिना स्प्रिंट किए, तो मतलब बिना दौड़े यहाँ पर मारते हैं, इसकी स्किल वर्क नहीं कर रहे, तो आप यहाँ पर देख सकते हो डैमेज कितना होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 1171 का डैमेज हुआ, मतलब बहुत ज़्यादा अंतर आ गया दोनों में। तो यार दोनों में यही एक अंतर है जो आपको मैंने यहाँ पे दिखाया, दोनों में यही एक अंतर है, दोनों अलग-अलग वर्क करते हैं अपनी जगह पे। जैसे Elite Hayato हो गया तो वो जैसे आप रश कर रहे हैं कहीं पे और रश करते वक्त अगर आप फायर नहीं करना चाहते हो तो आप उसको यूज करके रश करो तो आपके लिए फ़ायदा रहेगा। कोई आपको एनिमी मारेगा तो आप वहाँ पे थोड़ा कम डैमेज लेके आप अपने आप को सुरक्षित रख सकते हो। उसी जगह अगर elite kelly है तो अगर वो दौड़ के किसी को मारती है, मतलब सात सेकंड तक वो रन करती है, उसके बाद किसी को मारती है, तो फिर उसमें क्या होगा कि आपका जो फर्स्ट शॉट होगा वो ज़्यादा डैमेज देगा उसको। और उसी जगह Elite Hayato की बात करो तो यहाँ पर जैसे कि ये स्किल इसकी एक्टिव स्किल है, जैसे वर्क करना स्टार्ट कर देती है।
तो फिर अगर उसके बाद हम फायर कर देते हैं तो ये स्किल वर्क करना बंद कर देती है Elite Hayato की। तो यहाँ पर आपको मैंने ये सारी डिटेल यहाँ पर दे दी है। आशा है कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, आपके भाई का चैनल है, और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर जरूर से जरूर सेलेक्ट करो। तो भाई आपके लिए मैंने बहुत ही मेहनत की है इस वीडियो में। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.